चलिए अब हर्षदा भी स्क्रीन पर रेडी नजर आएंगे आपको। आज के सारे इंपॉर्टेंट स्टॉक्स इन न्यूज डिस्कस कर लिए जाएं, चर्चा कर ली जाए। खैर सबसे इंपॉर्टेंट तो आईटीसी है, पर उसे तो थ्रेड बेयर हमने सब कुछ डिस्कस कर लिया है। अब तो इंतजार बस वो है लार्ज ट्रांजैक्शन जब प्ले आउट होगा, कौन सी विंडो पे होगा, तब उसको रिविजिट कर लेंगे। अगला जो इंपॉर्टेंट था वो एएमसीज रडार पे। दरअसल कल आईसीआईसीआई प्रू के भी अपडेट्स आते हुए, ऐसे में हर्षदा सब कुछ खारी खबरें पर्सपेक्टिव में रख देंगी। हर्षदा, क्या अपडेट्स हैं हमारे पास?
आशीष, दरअसल यहाँ पर ICICI Pru की तरफ से अपडेट आया है कि ये मिड कैप फंड में अब लमसम पेमेंट नहीं लेंगे। अब लमसम पेमेंट नहीं लिया जाएगा, यानी कि दो लाख तक के इन्वेस्टमेंट्स आप कर पाएंगे या तो एसआईपी या फिर एसटीपी के जरिए। ये ICICI Pru AMC ने कल इनफैक्ट अनाउंस कर दिया है। ये इफेक्टिव रहेगा कल यानी कि फोर्टीन मार्च ऑनवर्ड्स। तो ये एक चीज़ है, लेकिन इस पूरी खबर को आपको कॉन्टेक्स्ट में रखना है क्योंकि इससे पहले जो भी म्यूचुअल फंड्स ने एसआईपी लमसम्स पर रोक लगाई थी वो लार्जली स्मॉल कैप फंड्स पर रिस्ट्रिक्टेड था। ICICI Pru वो पहला फंड है जो मिड कैप्स पर भी ये दरअसल लागू कर रहा है। अब मैं फंड के नाम आपके सामने रख रही हूँ। निपॉन ने दरअसल शुरुआत की थी अपने स्मॉल कैप में लमसम पैसा लेने से, ये जुलाई 23 का एक्शन था। टाटा म्यूचुअल फंड ने भी ऐसा ही एक्शन लिया था, वो भी जुलाई 23 का था। साथ ही साथ कोटक म्यूचुअल फंड ने इसी मार्च यानी कि फोर्थ मार्च से दरअसल कहा कि हम स्मॉल कैप फंड में लमसम पेमेंट नहीं लेंगे। लेकिन आपको एसबीआई म्यूचुअल फंड भी याद होगा, इन्होंने भी कहा था कि हम स्मॉल कैप में लमसम पेमेंट नहीं लेने वाले हैं, या फिर वो एसआईपी या फिर एसटीपी रूट के जरिए रहेगा। लेकिन एसबीआई म्यूचुअल फंड ने सितंबर 2020 में एक्शन लिया था। तो अब आकर बाकी कंपनियां भी इस तरह का एक्शन ले रही है और ICICI Pru AMC वो पहला amc है जहां पर उन्होंने मिड कैप पर भी एक्शन लिया है।
चलिए भाई, ये सब एक्शन सामने आता हुआ। कोटक ने तो, इनकी ब्रोकरेज ने तो खैर मिड कैप स्मॉल कैप पे रिकमेंडेशन भी बीच में रोक दी थी। वो अपडेट आया था जब काफी हीटेड था 2023 के एंड में। खैर चतुर्मता चतुर्मता साहब, आप लोग भी ऐसा करते हो क्या? पीएमएस में डिस्करेज करते हो कि आप ज्यादा पैसा मत झोंकिए, इस समय डिप्लॉयमेंट के एवेन्यूज कम है, ऐसा होता है क्या?
इसमें आशीष हमारा थोड़ा व्यू इसलिए डिफरेंट रहता है क्योंकि हम जो स्ट्रैटेजी चला रहे हैं वो है फ्लेक्सी कैप, और यहाँ पर पे हमारा जो एक्सपोजर था पहले लार्ज कैप पे ऑलमोस्ट 60% था, जिसको हमने पिछले एक महीने में बढ़ा के मोटा मोटी 66% पर लेकर आ गए और हमने अपना स्मॉल मिड कैप का एक्सपोजर कम भी किया और साथ ही साथ जो बीएसई 500 के ऊपर जो भी हमारे एक्सपोजर थे उसको सिग्निफिकेंटली हमने रिड्यूस किया। तो ये फ्लेक्सी कैप में हमको एक, एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलता है जहां पर पे हम स्मॉल मिड कैप से लार्ज कैप की तरफ मूव कर सकते हैं, जिसकी वजह से हमें लगता है कि एक फ्लेक्सी कैप स्ट्रेटेजी काफी सेफ होती है इस तरह के एनवायरनमेंट में जो अभी करंट एनवायरनमेंट चल रहा है, तो जिसके चलते हम बहुत ज्यादा इस, इस सिचुएशन से वरीड नहीं रहते।
ओके ठीक है, तो ये अब ICICI Pru listed entity, Kotak वोटक क्या है, वो एम्बेडेड वैल्यू कोटक बैंक के वैल्यूएशंस में आती है। मैं ICICI Pru AMC पे एक काम करा जाए, व्यू ले लिया जाए। मानस, एक बार ICICI Pru चार्ट्स पे कैसा प्लेस्ड, अब इसका बहुत ज़्यादा कोई असर नहीं, ठीक है, फ्लोज थोड़े से कम चैनलाइज होंगे अभी फॉर द टाइम बीइंग, ऐसा रीड करना चाहिए, इंडस्ट्री वाइड फिनोमेना है वैसे ही, पर चार्ट्स कैसे हैं?
देखिए चार्ट तो बेहतरीन है क्योंकि स्टॉक तैयार है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट के लिए। अगर ये 620 के ऊपर निकला तो एक नया ब्रेकआउट होगा जिसके टारगेट करीब 720 730 की रेंज में आते हैं, तो बिल्कुल नजर रखनी चाहिए। अगर कोई डिप मिले, अगर आज मॉर्निंग आज मॉर्निंग में कोई डिप मिले तो मेरे ख्याल से तो वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी। स्टॉप लॉसेस आपको थोड़े डीप रखने हैं पाँच सौ पचास रुपए के नीचे, लेकिन टारगेट आप बड़े सेट कर सकते हैं 700 से लेकर 720 की रेंज में।
700 से लेकर 720 तक के, अरे बड़े एग्रेसिव है, तो 600 पे खड़े हैं हम लोग, तो अच्छे खासे मीनिंगफुल अपसाइड्स की आप कर लीजिए यहाँ पे तैयारी। अब दूसरा इंटरेस्टिंग स्टॉक श्री सीमेंट, खबरों में है लेकिन खबरों के वेटेज से ज्यादा जो कर रहे हैं वो इंटरेस्टिंग है। खैर उन डेवलपमेंट्स पे मैं चार्ट्स पे लेकर आऊंगा। सावंत साहब आपके पास आता हूं, श्री सीमेंट का चार्ट रेडी रखना। हर्षदा क्या अपडेट्स हैं?
उन्होंने पांच आरएमसी प्लांट दरअसल मुंबई में खरीदे हैं। एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर दरअसल ये प्लांट्स लिए जा रहे हैं। बेसिकली ये एक्विजिशंस फैसिलिटेट करेगी कई सारे कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स में मुंबई मेट्रोपॉलिटन रीजन में इनकी एंट्री, तो उस लिहाज से एक स्ट्रेटेजिक के इन्होंने एक्शन लिया है। कंपनी यहाँ पर कुछ और ग्रीनफील्ड आरएमसी प्रोजेक्ट्स भी अलग अलग लोकेशंस में प्लांट्स शुरू करती हुई दिखाई देगी। तो बेसिकली मुंबई मेट्रोपॉलिटन रीजन में जिस तरह की कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी हो रही है उसमें कंपनी भी एक पार्ट चाहती है और उन्होंने कुछ एक स्ट्रेटेजिक डील की है। उस लिहाज से आ, करीब करीब पैंतीस तैंतीस या चौंतीस करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट इन्होंने इन पांच अलग अलग आरएमसी प्लांट्स में किया है।
चलिए भाई, दस्तक दे रहे हैं रेडी मिक्स कंक्रीट के धंधे में। मुंबई में एक कंपनी का एक्विजिशन, पांच आरएमसी प्लांट्स इनके पास, और मुंबई आरएमसी के लिहाज से बहुत अट्रैक्टिव बाजार। और सावंत साहब तो विटनेस करते हैं रोज किस तरह से कॉन्क्रीटाइजेशन ऑफ, जिन रोड्स में कॉन्क्रीटाइजेशन करने की जरूरत नहीं, गली कूचे में उनको भी कॉन्क्रीट बना रहे हैं यहाँ पे। तो ऐसे में सावंत साहब, श्री सीमेंट है कैसा प्लेस चार्ट्स पे? हालांकि इसके साइज के हिसाब से बहुत छोटी सी खबर है, पर क्या ट्रिगर मिल गया बातचीत करने का स्टॉक पे, कैसा लग रहा है?
ये आशीष जी, बात तो आपने बिल्कुल सही कही, हर जगह कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है और कहीं से जाने को भी रास्ता नहीं है, तो डेफिनेटली डिमांड है। बट जहां तक मैं डेली चार्ट को देख रहा हूँ श्री सीमेंट में थोड़ा नेगेटिव लग रहा है, तो मैं थोड़ा हायर टाइम फ्रेम पे अगर जाऊं और वीकली चार्ट को देखें तो यहाँ पे चौबीस हजार पांच सौ, twenty four thousand five hundred, ये एक बहुत अहम सपोर्ट है। तो मेरे हिसाब से सिर्फ जिनके पास पोजीशन हो वो चौबीस हजार पांच सौ स्पॉट क्लोजिंग बेसिस का एक स्टॉप लॉस मान के चले। जब तक ये लेवल इंटैक्ट है आप बने रह सकते हो, बट फ्रेश खरीदारी की सलाह मेरी होगी नहीं, ना ही शॉर्टिंग की सलाह होगी। मेरे हिसाब से सिर्फ जिनके पास है वो होल्ड रखे, स्टॉप लॉस चौबीस हजार पांच सौ।
ओके, ये है श्री सीमेंट्स पे व्यू। एक गाबा सर, ये अपन वापस आईटीसी पे नजर कब डालेंगे?
आ, आज एक लार्ज ट्रेड एक ओवरहैंग छटने की बारी आ रही है। सारी ब्रोकरेजेस अब कह रही हैं अच्छा टारगेट्स हैं 480, 491 और कम से कम 468। ये सारे समीकरण देख के ओवरहैंग छटने, ऐसा कुछ चार्ट वार्ट पर लीड कर रहे हो क्या कि गाबा सर वापस आईटीसी पे एंट्री बनाने का मन बनाए किसी लेवल पे, किसी भाव पे, या अभी बहुत अच्छे वेन्यूज दिखते हैं आईटीसी पे, अभी आपका रुझान है ही नहीं?
नहीं, मेरे ख्याल से ऐसा है कि अट्रैक्टिव नहीं है। इतना क्या है कि आईटीसी का बहुत अच्छा अपमूव मिला था जब वो काफी ब्रेकडाउन मिला था, उसके बाद तो 500 जो गया था वो एक साइकोलॉजिकल स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है, और 500 जाने के बाद उसमें थोड़ी गिरावट है, प्रॉफिट बुकिंग है विच इज नॉर्मल है, और ब्रेकडाउन मिला करीब 430 के आसपास। और यहाँ पर तो मैं कहूँगा 430-35 में बहुत स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है। जब तो 500 को अगर पार करना है तो काफी वक्त यहाँ पर गुजारना पड़ेगा, ब्रीदर मिलना चाहिए यहाँ पर, तब जाके 500 पार कर लेगा। एक बार 500 पार कर लेगा फिर नेक्स्ट लक्ष्य होगा 1000, साइकोलॉजिकल ऑफकोर्स उस पर काफी साल लग सकते हैं उसके लिए, लेकिन ये अप ट्रेंड इंटैक्ट है, डिप में है, लेकिन वो रियल स्ट्रेंथ जो चाहिए फिलहाल नहीं है।
तो
अगर शायद आज मुझे लगता है अब भी थोड़ी लो लेवल्स अगर अट्रैक्टिव होना है तो लो लेवल्स पॉसिबल है, वहां पर शायद बाइंग आ जाए, लेकिन ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू पैसा बनेगा। लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के हिसाब से लगता है अब भी थोड़ा वक्त है।
ओके, अच्छा ब्लॉक एग्जीक्यूट हो गया आईटीसी का। आईटीसी का block done and dusted, flash करिए प्लीज़। ब्लॉक विंडो में वो एग्जीक्यूट हुआ आईटीसी का ब्लॉक डील, और वो जो हम बात कर रहे थे विंडो खोली नहीं, ब्लॉक एग्जीक्यूट हो गया।
पैंतालीस विंडो खुली नहीं, खटक।
देखिए सुबह सुबह आपको CNBC Awaaz पर सबसे पहले ये अलर्ट दे दिया गया था कि आज जो आईटीसी की ब्लॉक डील होनी है वो ब्लॉक डील विंडो में एग्जीक्यूट होनी है, और अब ये डील जो है ये एग्जीक्यूट हो चुकी है ब्लॉक डील विंडो में। और बड़ा बड़ा ब्रेकिंग न्यूज़ है ये, क्योंकि एक परसेंट डिस्काउंट पर ही हो सकती है ब्लॉक डील विंडो में। कल का क्लोज था 404, तो मतलब चार सौ रुपये में वो ब्लॉक डील हो गई होगी एग्जीक्यूट। मैं एक बार बस एग्जैक्ट वैल्यू ऑफ डील देखने की कोशिश कर रहा हूँ, एक बार अगर वो मिल जाए मुझे तो। लेकिन डील हो चुकी है ब्लॉक डील विंडो में, और इसके लिए अब गिफ्ट निफ्टी इंटरेस्टिंग होगा देखना, क्योंकि अब एक चीज़ समझ लीजिए।
हम्म आईटीसी के दो ट्रांजैक्शन दिखा रहे हैं, 1.74% का अपने सिस्टम में पहला दिखा रहा है, दूसरा तो थोड़ा मिनिस्क्यूल स्लिपेज जैसा है, पिछहत्तर सात साढ़े सात लाख का एक जो हुआ है यूनिट हंड्रेड थाउजेंड, दो करोड़ सत्रह लाख शेयर्स दिखा रहा है।
हाँ। हाँ हाँ प्राइस उसमें थोड़ा सा अपडेट नहीं हो रहा।
अभी और होंगे,
नहीं मैं एक ये अच्छा ये बीएससी में हुआ है, बीएससी में हुआ है ना, एक काम करते हैं फिर बीएससी में हुआ है ना, तो वो बीएससी में प्राइस मिल जाएगा आपको।
अभी हमारा अपडेट नहीं हो रहा है, अदरवाइज तो पूरा हो चुका।
आ, जब आप उसमें आएंगे, आ, मैं बताता हूँ बीएससी में, हाँ टॉप टर्नओवर में अगर जाएंगे, हाँ आठ हज़ार सात सौ बहत्तर करोड़। मैं आपको एग्जैक्ट बता देता हूँ कहाँ पे हुआ है डील। Eight thousand seven seventy two crore की डील हुई है। एट कितने की एक्सपेक्ट कर रहे थे हम, मेरे ख्याल से
अपने को साढ़े तीन परसेंट चाहिए, पौने दो परसेंट तो मुझे दिखा रही है, इक्कीस लाख इक्कीस करोड़ छिहत्तर लाख तो दिखा रहा है वो तो वो वन पॉइंट सेवन फोर हो गया।
हाँ नहीं नंबर ऑफ शेयर्स पता था क्या? बस बस हो गया, हो गया, पूरा हो गया वो। और हाँ तो एग्जैक्ट चार सौ रुपये पे, एग्जैक्ट चार सौ रुपये पे ब्लॉक हुई है, एग्जैक्ट चार सौ रुपये पे ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ है।
एक और इतनी ट्रांजैक्शन।
सिंपल है, आप बीएसई की वेबसाइट पे जाइए, टॉप टर्नओवर देखिए, वहां पर टॉप टर्नओवर में आपको सबसे ऊपर दिखाई देगा आईटीसी। इक्कीस पॉइंट चार आठ चार लाख नहीं है, इसको हटाइए प्लीज, इक्कीस करोड़ इक्यानवे लाख है, इसको लाख हटाइए, करोड़ है ये, लाख नहीं है ये, करोड़ है ये।
इक्कीस पॉइंट सात छह करोड़ शेयर्स। हम्म
इक्कीस लाख की कोई ब्लॉक डील होती है आईटीसी में? इक्कीस करोड़ की ब्लॉक डील है ये और आठ हज़ार सात सौ बहत्तर करोड़ का टर्नओवर है और चार सौ रुपये पर शेयर पर, एग्जैक्ट चार सौ रुपये पर शेयर पर ये ब्लॉक डील हुई है।
हम्म पर ये 21 करोड़ अभी तो इससे डबल होनी है, पर हो चुकी है, अभी अपडेट आ नहीं रहे हैं। 21 करोड़ पे, 21-22 करोड़ पे तो 1.75% बनता है और होनी है साढ़े तीन परसेंट की, तो मतलब मोटा मोटी और अपडेट आ रहा है कि पूरी डील हो चुकी है, कल्मिनेट हो चुका है लार्ज ट्रांजैक्शन चार सौ रुपए के भाव पे। ये बढ़िया आपकी स्क्रीन पे अपडेट्स आते हुए, और यही चर्चा CNBC Awaaz के प्लेटफॉर्म पे इस प्रोग्राम की शुरुआत में तड़के हुई थी कि आईटीसी के स्टॉक से आज घबराने करनी है, जो कुछ हो रहा था वीकनेस ऑलरेडी डाइजेस्ट हो चुकी है, आज तो इनफैक्ट हाथों हाथ बिकेगा वो ब्रिटिश अमेरिकन टोबैको का पूरा का पूरा चंक। और देखिए विंडो खुली आठ पैंतालीस पे, आठ छियालीस पे अपडेट आ गया कि पूरे सौदे हो गए। और यही बात अभी अभी थोड़ी देर पहले यतिन ने भी कह दी आपको। तो on top of the news पूरे आईटीसी के साथ, और अब वो लार्ज ट्रेड्स कंज्यूमेट होते हुए। चलिए भाई, एक एलिफेंट इन द रूम तो बढ़िया तरीके से एड्रेस हो गया। अब आइए बाकी जरा हर्षदा के पास चला जाए। हेल्थ केयर और फार्मास्यूटिकल रिलेटेड कुछ स्टॉक्स में न्यूज पेग्स है। एक काम करिएगा सतपुते साहब, आप दोनों चार्ट रेडी रखना, हर्षदा जो स्टॉक्स मेंशन करने वाली है। आता हूं आपके पास। हर्षदा, क्या क्या अपडेट्स?
औरबिंदो फार्मा के साथ शुरुआत करेंगे, जहां पर यूजिया फार्मा स्पेशलिटीज अपनी एसेप्टिक प्रोडक्ट्स जो यूनिट थ्री में मैन्युफैक्चर कर रही थी वहां पर डिस्ट्रीब्यूशन शुरू होता हुआ दिखाई देगा। ये टेम्परेरीली रुक गया था, इसीलिए ये हम रिपोर्ट कर रहे हैं कि इन प्रोडक्ट्स की डिस्ट्रीब्यूशन की अनुमति मिल गई है और साथ ही साथ कमर्शियल प्रोडक्शन भी दरअसल अप्रैल फिफ्टीन इसी साल में कंपनी यहाँ से शुरू करती हुई दिखाई देगी, तो एक पॉजिटिव है औरो फार्मा के लिए। इसके अलावा शैल्बी हॉस्पिटल्स रेडार पर रखेंगे। हंड्रेड परसेंट स्टेक इन्होंने हीलर्स हॉस्पिटल में ले लिया एक सौ चार करोड़ पर। नॉर्मली शैल्बी लीज पर ले रही थी हॉस्पिटल्स, अब इन्होंने अक्वायर कर लिया है, तो ये कंपनी ओन्ड हॉस्पिटल रहेगा हीलर्स। ये स्टॉक आप रेडार पर रखेंगे। इंडोको रेमेडीज भी रेडार पर है, जहां पर दो हज़ार आठ सौ साठ स्क्वायर मीटर की लैंड पार्सल मुंबई में इन्होंने सल्दाना रियल्टी से खरीदा है। Glenmark pharma, Glenmark life sciences ये स्टॉक्स रेडार पर रहे हैं और उस लिहाज से आपको ध्यान देना है कि निरमा जो ग्लेनमार्क लाइफ साइंसेज का पचहत्तर परसेंट हिस्सा खरीदने वाला था वो एक्विजिशन भी कंप्लीट हो गया है। तो ये कुछ फार्मा कंपनियों की तरफ से अपडेट्स आज।
एक तो ग्लेनमार्क लाइफ साइंसेस, वो लार्ज ट्रांजैक्शन कंज्यूमेट हो गया सतपुते साहब, पिछहत्तर परसेंट अब निरमा का स्टेक हो गया।
अब नए प्रमोटर के साथ चार्ट्स पे किस तरह का प्लेस स्टॉक नजर आ रहा है? 723 पे कल का क्लोज था, कुछ दमखम है, चलेगा नहीं चलेगा? हालांकि निरमा की कुछ एंटिटीज लिस्टेड जो आई हैं उन्होंने बड़ा डिसअपॉइंट करा है। एक उनमें से नुवोको थी, वो सीमेंट कंपनी।
आशीष जी देखिए,
कुछ कह रहे हो आप? हाँ सत्य साहब, चार्ट्स प्लीज।
आशीष जी देखिए, 900 के आसपास का इसका टॉप था और 900 से ये करेक्ट हुआ। It has corrected up to its 100 DMA जो करीबन 710 के आसपास है। मेरे हिसाब से यहाँ पे 670 680 ये इसका 200 डीएमए है, तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि ये जो करेक्शन है ये अपने सपोर्ट के इर्द गिर्द आ रहा है। रही बात न्यूज का, तो मुझे लगता है एक इम्पैक्ट आ सकता है, एक रिलीफ रैली ट्रिगर हो सकता है। तो अगर स्विंग ट्रेड लेना है तो 710 715, मैं प्योरली स्विंग ट्रेडिंग की बात कर रहा हूं आज के लिए, तो 710 715 ये अगर डिप मिलता है तो बाय करें 700 के स्टॉप लॉस के साथ, और स्विंग का यानी रिवर्सल का जो टारगेट होगा, रिलीफ रैली का टारगेट होगा 760 का। आशीष जी एक चीज मैं यहाँ पे जोड़ूंगा, ग्लेनमार्क लाइफ साइंस की बात करें, लेकिन अगर एक नॉच बेटर लगता है वो है ग्लेनमार्क फार्मा, इसका स्ट्रक्चर भी बेहतरीन है।
ओके, चलिए वापस आईटीसी डिस्कस करते हैं एक बार, लेकिन क्योंकि क्लियरली आज ज़रूरी नहीं कि हम सारे स्टॉक डिस्कस करें, आज का सबसे बड़ा स्टॉक तो आईटीसी रहने वाला है। आशीष चतुर्मोता, आपके पोर्टफोलियो में आ, कितना हिस्सा है आईटीसी का और क्या आपने कोशिश की थी इस ब्लॉक में ऐड करने की या फिर इस लेवल पर आप ऐड करना चाहेंगे?
अ, बिल्कुल अनुज, तो इस भाव पर अब थोड़ा इंटरेस्ट जरूर बनेगा क्योंकि आपको याद होगा बीच में जब इस कंपनी ने होटल इस पे बिजनेस के अंदर में डीमर्जर की बात की तब से एक थोड़ा करेक्शन आया था और तब हमने 460 के जोन में इस स्टॉक से एक एग्जिट लिया था। पर अब मुझे लगता है कि आज इस ब्लॉक डील के बाद डेफिनेटली एक अच्छा इंटरेस्ट यहाँ बनेगा। स्टॉक सस्टेनेबली अपने 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे भी ट्रेड कर रहा है और जनरली ऐसे लार्ज निफ्टी 50 स्टॉक के अंदर में जब इस तरह की डिप मिलती है तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करती है। मेरे हिसाब से बिल्कुल आज इस स्टॉक के अंदर में इंटरेस्ट रहेगा और कोई बहुत फर्क नहीं पड़ता अगर से स्टॉक चार पांच टका इस सिचुएशन में ऊपर नीचे भी मिले, पर क्योंकि तब आप हमको क्लैरिटी ज्यादा अच्छी मिलती है तो मेरे हिसाब से डेफिनेटली आज आईटीसी के अंदर में इंटरेस्ट रह सकता है और वहां हम, हम सोच सकते हैं कि स्टॉक के अंदर में कोई पोजीशन बनाई जाए।
ओके, तो एक बार दोबारा कंफर्म कर रहे हैं हम और प्राइस भी मैं आपको बता देता हूँ, चार सौ रुपये चालीस पैसे पर शेयर, एग्जैक्ट वन परसेंट डिस्काउंट, जो क्योंकि ये विंडो में होना था उसके हिसाब से कल बंद हुए हैं हम चार सौ चार पैंतालीस पर, और उसके हिसाब से अगर आप वन परसेंट डिस्काउंट पर आएंगे तो चार सौ चार सौ पे आना था, चार सौ पॉइंट चार ज़ीरो पर वो ब्लॉक डील एक्स, हाँ एग्जीक्यूट हो गई।
400 पे ही आना था, 400 समथिंग पे ही था, एग्जैक्ट 1% हो गया एक्चुअली। हाँ।
और यतिन ने तो खैर आपको नाम भी बताए थे, वो मेरे ख्याल से आज शाम तक पता चलेंगे, लेकिन वो 3.5% पूरा एग्जीक्यूट हुआ। अब लॉक इन है बैट का, वैसे बैट कह भी रहा है कि बाकी शायद उनको नहीं बेचना है, 25% से ऊपर तो उनको रहना ही है, तो इसके लिए इसमें एक और इंटरेस्टिंग चीज़ होगी आगे ना, इसमें अगर कोई और बेचेगा ना तो वो होगा अपना सूटी सरकार, क्योंकि सरकार अब तक अवॉइड कर रही थी क्योंकि वो बैट से नीचे नहीं जाना चाहती थी, जितना बैट का स्टेक है।
सरकार बेचेगी बस। हाँ हाँ, इन्होंने हेडरूम दे दिया उनको।
इन्होंने हेडरूम दे दिया अब कि चलिए अब सरकार के पास भी एक हेडरूम आ गया तीन परसेंट तक बेचने का। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो बिक जाएगा, लेकिन आ, मतलब अब अगर किसी को नेगेटिव बोलना है तो वो ये बोल सकता है कि अब सरकार के पास विंडो है ओपन, मतलब वो बेचने की, तो ये एक और चीज़ होगी।
हाँ हम्म
लेकिन खैर अभी के लिए overhang out of the way.
Overhang out of the way. ITC देखते हैं प्री ओपन, उसके बाद कंटिन्यूस सेशन का मूड। हर्षदा, बाकी के सारे स्टॉक्स इन न्यूज।
हाँ, दूसरे कंपनियों में जो आज एक्शन में रह सकती हैं आशीष, पेटीएम पर नजरें रहनी चाहिए। रॉयटर्स की रिपोर्ट है दरअसल जो कहती है कि एनपीसीआई दरअसल कंपनी को थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइडर का लाइसेंस दे सकती है पेटीएम ऐप के लिए। आ, ये मार्च फिफ्टींथ यानी कि कल परसों होने के आसार हैं। Third party application provider licence अगर मिल जाता है तो पेटीएम ऐप पर कस्टमर्स बाकी पेमेंट्स वाया यूपीआई पूरा करते हुए दिखाई देंगे। ध्यान रहे पेटीएम पेमेंट बैंक को किसी तरह की राहत नहीं मिलने वाली है। वो फिफ्टींथ मार्च तक ही वो डेडलाइन थी अगर कस्टमर्स को अपना पैसा निकालना था या फिर दूसरे प्लेटफॉर्म पर शिफ्ट करना था। अब ये एनपीसीआई शायद इनको कुछ मदद कर सकता है, ऐप को सपोर्ट कर सकता है, इसीलिए वो पेटीएम स्टॉक रहेगा रेडार पर। इसके अलावा टीटागढ़ रेल सिस्टम्स, इन्होंने 25 टन बोलार्ड पुल टग बाहुबली नाम का इंडियन नेवी के लिए दरअसल लॉन्च कर दिया है। ये इनफैक्ट कुछ ही महीने पहले पहला ये पुल टग लॉन्च किया था, उस लिहाज से दूसरी अचीवमेंट कंपनी की, और इस स्पेस में कंपनी कह रही है कि वो स्केल करना चाहेंगे। सिग्नेचर ग्लोबल, इसके हम हाल में बातचीत भी कर रहे थे। गुरुग्राम में दरअसल इन्होंने एक नया अफोर्डेबल हाउसिंग का प्रोजेक्ट लॉन्च किया है। 235 यूनिट्स रहेंगी, एरिया स्प्रेड करीब 1.66 एकर्स का है। मुथूट कैपिटल रेडार पर रखेंगे, इन्होंने पार्टनरशिप की है electric two wheeler player Greaves Cotton के साथ। ई फाइन ईवी फिन करके उनकी एंटिटी है जो ई व्हीकल्स को फाइनेंस करती है, तो वहां पर वो टाई अप आता हुआ दिखाई दे रहा है। लार्ज ट्रेड में ऑफ कोर्स निर्लॉन एक स्टॉक रेडार पर रखना चाहिए क्योंकि प्रोमोटर एंटिटीज ने अपना स्टेक ऑफलोड किया है। अल्फानो पीटी पूरी तरह से एग्जिट कर चुकी है, एक परसेंट स्टेक इन्होंने बेचा है, और कुणाल विरंची सागर ने भी करीब डेढ़ परसेंट अपना हिस्सा बेचा। नंदन नीलेकनी के बेटे निहार नंदन नीलेकनी ने दरअसल ये करीब ढाई परसेंट तक का स्टेक खरीदा है।
All right Harshita, बहुत बहुत शुक्रिया ये सारे के सारे स्टॉक्स बताने के लिए। अच्छा आशीष, जो हम चीज़ डिस्कस कर रहे थे, अब गिफ्ट निफ्टी लेकर आइए इकतालीस पॉइंट ऊपर।
हाँ,
मैं सुबह कह रहा था ना कि ये मतलब होगा नहीं, और ये अगर ब्लॉक विंडो में हो गया, ये मुझे लग रहा है और थोड़ा, मुझे आज अस्सी नब्बे पॉइंट का गैप अप दिखता है।
यस।
खैर एक इस शो को यहाँ समेट लेते हैं, इसके बाद हम वापस लौटेंगे और शुरुआत करेंगे pehla sauda की।